हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने प्रश्नावली तीन दशमलव तीन की सवाल नंबर अट्ठारह हल की थी। आज की वीडियो में हम प्रश्नावली तीन दशमलव तीन एन सी ई आर टी की सवाल नंबर अट्ठारह से आगे की सवालों को हल करेंगे। तो वीडियो में देरी ना करते हुए शुरुआत करते हैं। प्रश्न संख्या उन्नीस। प्रश्न संख्या उन्नीस है हमारे पास sine x plus sine three x upon cos x plus cos three x बराबर टेन टू एक्स। देखिए हमारे पास सवाल है sine x plus sine three x upon cos x plus cos three x बराबर टेन टू एक्स। हमें सिद्ध करना है। देखिए हमें क्या करना है, सिद्ध करना है। तो ध्यान से देखिए, सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, इसमें से एल एच एस लिखेंगे। एल एच एस हमारे पास क्या हो जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड, जिसे हम लोग क्या कह रहे हैं, बायां पक्ष। बायां पक्ष हमारे पास है sine x plus sine three x upon cos x plus cos three x. ठीक है, हम क्या करेंगे, इन्हीं इसी पक्ष को सॉल्व करके ये टेन टू एक्स लेके आएंगे। यदि इस, इस पक्ष को सॉल्व करके टेन टू एक्स लाते हैं तो एल एच एस बराबर क्या हो जाएगा, आर एच एस, और सवाल हमारी क्या हो जाएगी, सिद्ध। यहाँ देखिए हमारे पास लिखा है sine x plus sine three x. यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे, सूत्र। देखिए हम लोगों ने पढ़ा था सूत्र sine x plus sine y का, आपको याद हो तो sine x plus sine y बराबर होता है two sine x plus y by two into cos x minus y by two. ठीक है, ये किसके लिए होता है, sine x plus sine y के लिए होता है। इसी प्रकार से यहाँ क्या है, कॉस एक्स, ये सूत्र हो जाए किसका, cos x plus cos y का। Cos x plus cos y का सूत्र होता है two cos x plus y by two into cos x minus y by two. ये रहा क्या, दोनों सूत्र जो इस सवाल में क्या होंगे, प्रयोग होंगे। तो इन दोनों सवालों का हम इस सूत्र में, इन दोनों सूत्रों का इस सवाल में क्या करेंगे, प्रयोग करेंगे। देखिए साइन के लिए हो जाएगा क्या, two sine x plus three x by क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। यहां हो जाएगा into cos x minus three x by क्या हो जाएगा, टू। आगे देखिए पूरे का बटा हो जाएगा, cos x plus cos y लगाएंगे तो हो जाएगा two cos x plus y मतलब एक्स प्लस तीन एक्स बटे दो, इंटू क्या हो जाएगा, cos x, cos x minus तीन एक्स बाई क्या हो जाएगा टू। आप चाहें तो बिना सॉल्व किए यही क्या कर सकते हैं, कुछ लोगों को रफा दफा कर सकते हैं। जैसे दो से दो कट कैंसिल हो जाएगा, कॉस एक्स माइनस ती-, एक्स माइनस तीन एक्स बटे दो से कॉस एक्स माइनस तीन एक्स बटे दो भी बचेगा क्या हमारे पास, बचेगा हमारे पास एक्स तीन में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चार, और चार में दो से भाग देंगे तो दो हो जाएगा, साइन दो एक्स और अपान इसी प्रकार यहाँ भी क्या हो जाएगा तीन और एक कितना चार, चार में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा दो एक्स। तो साइन अपान कॉस को क्या बोलते हैं, टेन टू एक्स बोलते हैं, ठीक है, जो कि हमारा क्या है आर एच एस है। अर्थात हमें क्या मिला, एल एच एस में हमें क्या मिल गया है आर एच एस, ठीक है। हम लोग लिखेंगे क्या, एल एच एस बराबर क्या हमारे पास है आर एच एस, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या बीस। प्रश्न संख्या बीस हमारे पास है sine x minus sine three x upon sine square x minus cos square x बराबर टू साइन एक्स, ठीक है। देखिए हमें इस बार क्या है प्रूव करना है। देखिए यहां लिखा है sine x minus sine y, sine x minus sine y के लिए सूत्र अगर हम लोग लिखें तो यहाँ क्या हो जाएगा sine x minus sine y, sine x minus sine y, sine x minus sine y के लिए पहले कॉस आता है फिर कौन आता है sine, two cos x plus y by two into sine x minus y by two, ठीक है, ये सूत्र। देखिए यहाँ हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे क्या एल एच एस, क्या लिखेंगे बायां पक्ष। बायां पक्ष हमारे लिए क्या है sine x minus sine three x upon ये हो जाएगा क्या sine square x minus cos square x बराबर क्या है टू साइन एक्स। अच्छा हमें ये तो लिखना नहीं है क्योंकि हमें क्या एल एच एस से चलते हुए क्या लाना है आर एच एस लाना है। तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा sine x minus sine y से बना करके हम लोग ये सूत्र लगा देते हैं, ठीक है, sine x minus sine y का sine x minus sine y लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा टू कॉस, क्या हो जाएगा टू कॉस एक्स प्लस तीन एक्स बटे कितना दो, ठीक है, और क्या हो जाएगा इंटू क्या हो जाएगा साइन एक्स माइनस तीन एक्स बटे कितना हो जाएगा दो, अपान क्या हो जाएगा अपान देखिए अपान इसके लिए जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, हम लोग इसे लिख सकते हैं A square plus B square, तो एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और अगले ब्रैकेट में क्या, ए माइनस बी। या हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे हम लोग इसमें से माइनस कॉमन ले लेते हैं। यदि हम लोग इसमें से माइनस कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ क्या बचेगा, जो माइनस है वो क्या हो जाएगा, प्लस, तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स माइनस क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स। ठीक है, देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, अगली लाइन में हम लोग लिखते हैं तीन और एक कितना, चार, चार में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, कॉस चार में दो से भाग देंगे तो दो एक्स इंटू यहाँ हो जाएगा क्या, तीन, तीन में से घटा देंगे तो दो, और दो में दो से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स। यहाँ हो जाएगा साइन माइनस एक्स बटे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस, ये सूत्र बन गया किसका, कॉस टू एक्स का, किसका, कॉस टू एक्स का। ठीक है, ये हो गया cos two x, cos two x से कॉस टू एक्स क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और ये माइनस क्या हो जाएगा, साइन का बाहर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस टू साइन एक्स अपान क्या, माइनस वन, माइनस से माइनस भी कट जाएगा और बचेगा क्या, टू साइन एक्स। ठीक है ना, ये क्या बचा हमारे लिए, टू साइन एक्स, जो कि क्या है हमारा R H, R H S है। ठीक है, ये हो गया हमारा क्या, आर एच एस, इसलिए हम लोग लिखेंगे एल एच एस बराबर आर एच एस। ठीक है, ये है हमारे क्या, एल एच एस बराबर क्या, आर एच एस। देखिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या हमारे पास है अब 21। प्रश्न संख्या 21 है cos four x plus cos three x plus cos two x अपान क्या हो जाएगा, sine four x plus sine three x plus sine two x बराबर क्या, कॉट तीन एक्स। हमें ये प्रूव करना है। देखिए हमें यहाँ सबसे पहले क्या लिख लेना चाहिए, एल एच एस लिखना चाहिए। क्यों आसान इस वजह से है क्योंकि ये बड़ा है और ये छोटा पार्ट है, तो हम लोग हमेशा बड़े पार्ट की तरफ से चलते हैं और छोटा वाला पार्ट ला देते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या लिखेंगे, cos four x plus cos three x plus cos two x अपान क्या हो जाएगा, अपान हो जाएगा sine four x plus sine three x plus sine two x. ठीक है, देखिए ध्यान से, हमें जो लाना है वो क्या है, कॉट तीन एक्स लाना है, कॉट तीन एक्स लाना है, इसलिए हम लोग कॉस तीन एक्स और साइन तीन एक्स को छेड़ेंगे नहीं। हम किसे किसे लेंगे, कॉस फोर एक्स और कॉस टू एक्स लेके सूत्र लगा देते हैं, और यहाँ साइन फोर एक्स लेकर के और साइन किसे, टू एक्स लेके लगा देते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हमारे पास हो जाएगा क्या, ये cos cos x plus cos y, ये देखिए हमारे पास सूत्र है कॉस एक्स प्लस वाई का, तो ये क्या हो जाएगा हमारे लिए, ये पहले एक साथ लिख लेते हैं इन दोनों को। ये क्या हो जाएगा, cos four x plus cos two x plus cos three x, पूरे का बट्टा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा sine four x plus sine two x plus sine three x. ठीक है, अब देखिए ध्यान से, यहाँ जब लगाएंगे हम लोग सूत्र तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू कॉस चार एक्स प्लस दो एक्स बटे दो। देखिए cos x plus cos y में पहले कॉस आता है, मतलब कॉस में दोनों कॉस कॉस रहते हैं। अगला क्या हो जाएगा, कॉस चार एक्स माइनस दो एक्स बटे दो, और कौन बच गया, प्लस कॉस तीन एक्स बच गया। पूरे का बटा हमारे पास क्या हो जाएगा, sine four x plus sine two x. Sine four x मतलब यहाँ लगेगा sine x plus sine y, तो क्या हो जाएगा two sine four x plus two x by two, और क्या हो जाएगा cos four x minus two x by क्या हो जाएगा टू, और क्या बच जाएगा प्लस साइन थ्री एक्स बच जाएगा। अब देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, देखिए ध्यान से, चार में दो जोड़ेंगे तो छः, और छः में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा तीन, टू कॉस तीन एक्स इंटू यहाँ क्या बचेगा कॉस चार में से दो गया तो दो बचेगा, और फिर दो से भाग दे देंगे तो यहाँ हो जाएगा एक्स, और यहाँ बचेगा प्लस कॉस तीन एक्स, और पूरे का बटा यहाँ देखिए टू साइन चार में दो जोड़ेंगे तो छः, और छः में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा तीन एक्स इंटू चार में दो से चार में दो घटाएंगे तो दो एक्स, और दो में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा एक्स, तो ये हो जाएगा क्या कॉस एक्स प्लस क्या साइन तीन एक्स। हम देख रहे हैं यहाँ हमारे पास ये पहला पद है और ये दूसरा पद, ये पहला पद है और ये कौन सा है दूसरा पद है। इसमें भी कॉस तीन एक्स कॉमन, इसमें भी कॉस तीन एक्स है, इसलिए इन दोनों में से कौन तीन एक्स क्या हो जाएगा कॉमन, और यहाँ से साइन तीन एक्स कॉमन हो जाएगा। ठीक है, देखिए तो जब कॉमन करेंगे ऊपर से क्या कॉस तीन एक्स, कॉस तीन एक्स, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, ब्रैकेट में बचेगा हमारे लिए टू कॉस एक्स प्लस, यहाँ से तो सब कॉमन हो गया तो क्या बचेगा प्लस वन, और पूरे का बटा यहाँ से क्या कॉमन कर रहे हैं हम लोग साइन तीन एक्स कॉमन कर रहे हैं, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा two cos x plus one. देखिए यहाँ बचेगा two cos x plus one, two cos x plus one से टू कॉस एक्स प्लस वन क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा। कॉस अपान साइन को क्या बोलते हैं कॉट बोलते हैं, क्या बोलते हैं कॉट बोलते हैं, तो ये क्या हो जाएगा कॉट तीन एक्स। ये रहा आपका क्या आर एच एस। ठीक है ना, अर्थात हम क्या हो गया एल एच एस बराबर आर एच एस। इस प्रकार आपकी सवाल नंबर 21 क्या होती है सॉल्व होती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 22। प्रश्न संख्या 22 में हमारे पास है कॉट एक्स Cot two x minus cot two x cot three x minus cot three x cot x बराबर एक, ठीक है। इसे हम लोग क्या करते हैं, पूरा ही सिद्ध कर देते हैं, ठीक है ना। ध्यान से देखिए, कॉट के लिए, किसके लिए, कॉट के लिए, कॉट के लिए बात हो रही है तो सबसे पहली बात तो हम मान लेते हैं, क्या कर लेते हैं, मान लेते हैं कि माना हम तीन एक्स लिख रहे हैं, लेकिन जो हमारा लिखने का तरीका है वो है टू एक्स प्लस क्या है, एक्स। भाई आप तीन एक्स लिख रहे हैं, तीन एक्स को कैसे लिख सकते हैं, टू एक्स प्लस एक्स के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, क्योंकि दो में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा। क्या करेंगे अब हम लोग दोनों पक्षों में क्या कॉट ले लेते हैं, दोनों पक्षों में कॉट लेने पर, दोनों पक्षों में यदि हम लोग कॉट लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, कॉट तीन एक्स बराबर कॉट ब्रैकेट में टू एक्स प्लस एक्स, ठीक है। अब ध्यान से देखिए यहाँ क्या लगेगा, कॉट एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला लगेगा, क्योंकि एक्स का काम कौन कर रहा है, टू एक्स, और वाई का काम कौन कर रहा है, एक्स। तो यहाँ क्या लगेगा, फॉर्मूला, फॉर्मूला लगा दीजिए। ये क्या हो जाएगा, कॉट तीन एक्स बराबर कॉट एक्स प्लस वाई के लिए फॉर्मूला क्या होता है, cot x into cot y, cot x into cot y. अगर प्लस है, क्या है, अगर हमारे पास कॉट है और कॉट के लिए अगर प्लस लगा रहे हैं तो ऊपर क्या आएगा, पहले माइनस आएगा, फिर क्या आएगा, प्लस। क्या आएगा, cot x plus cot two x, ठीक है। ध्यान से देखिए हम क्या करेंगे, इसका तिर्यक गुणा करेंगे, तिर्यक गुणा करेंगे तो ये तिर्यक गुणा यहाँ होगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, कॉट एक्स इंटू कॉट तीन एक्स, ठीक है। देखिए यहाँ हो जाएगा क्या, यहाँ हो जाएगा हमारे पास गुणा करके कॉट तीन एक्स यहाँ पहले से है, कॉट एक्स का इससे गुणा होगा तो ये हो जाएगा कॉट एक्स। फिर यहाँ कौन सा चिन्ह है, प्लस है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस। कॉट तीन एक्स का इसके साथ होगा तो ये हो जाएगा कॉट तीन x into cot two x, ठीक है। बराबर हमारे पास क्या बचेगा, बराबर बचेगा cot two x into cot x minus एक, ठीक है। हमें जो प्रूव करना है उसमें क्या दिखाना है, एक को प्लस दिखाना है और बाकी को क्या दिखाना है, cot x cot two x को प्लस दिखाना है। तो ध्यान से देखिए हम क्या करते हैं, ये हमारे पास जो कॉट टू एक्स और कॉट एक्स है इसे यही रहने देते हैं, एक को इधर पक्षांतर कर देते हैं और इधर की सारी चीज को उठाकर उधर पक्षांतर कर देते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, अगर उधर पक्षांतर करेंगे तो उस पार से एक आ रहा है जो कि माइनस में है, तो पक्षांतर करते ही उसका चिन्ह बदलेगा और वो क्या हो जाएगा, प्लस एक। यहाँ सबसे पहले से कौन मौजूद है, यहाँ जो पहले से मौजूद है वो क्या है, cot x cot two x, ठीक है। यहाँ से हम लोग इन सबको उठा के लेके जा रहे हैं, इसलिए पहले cot two x into cot तीन एक्स है तो पहले इसी पद को लिख देते हैं, तो ये प्लस है, पक्षांतर कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस, क्या हो जाएगा, cot two x इंटू कॉट तीन एक्स। फिर, फिर इस वाले पद को उठा के ले जाएंगे तो ये भी माइनस हो जाएगा क्या, कॉट तीन एक्स इंटू कॉट एक्स। ठीक है, इस प्रकार ये देखिए आपको जो सिद्ध करना था वो हम लोगों ने पूरा ला दिया है। ठीक है, कॉट और टेन के सवालों को आप इस प्रकार से भी लगा सकते हैं कि आप जो मान रहे हैं उससे पूरी सवाल ही आ जाए। ठीक है ना, तो कॉट और टेन में ऐसा होता है, इस वजह से हमने मान लिया है कि तीन एक्स बराबर क्या, टू एक्स प्लस एक्स। फिर हमने क्या लिया, दोनों पक्षों में कॉट। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या तेईस। देखिए प्रश्न संख्या तेईस है हमारे पास, टेन फोर एक्स बराबर फोर टेन एक्स ब्रैकेट में one minus tan square x upon one minus छः tan square x plus tan की पावर फोर एक्स। देखिए ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है। तो हम लोग शुरुआत कहाँ से करते हैं, एल एच एस से ही करते हैं। एल एच एस हमारा क्या है, एल एच एस हमारा है टेन फोर एक्स। ठीक है, देखिए अब टेन फोर एक्स को कैसे लिखते हैं, ध्यान दीजिए कि टेन फोर एक्स जो है इसे अगर हम लोग ऐसे लिखें कि tan two into two x की फॉर्मेट में, तो भी बात कितनी की है, फोर एक्स की ही है, क्योंकि दो दूना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो अभी भी कितना लिखा है, टेन टू, दो दूना चार एक्स ही। ठीक है, लेकिन हमने लिखने का तरीका बदल दिया है। हम लोगों ने एक सूत्र पढ़ा था, क्या सूत्र होता है, टेन टू ए या टेन टू एक्स की नाम से हमने पढ़ा था, टेन टू ए। ध्यान से देखिए, टेन टू ए के लिए सूत्र होता है two tan A upon one minus tan square A. किसके लिए, टेन टू ए के लिए। तो टेन टू ए के लिए ये सूत्र होता है। आप देख पा रहे होंगे ये टू एक्स जो है वो इस टाइम ए का काम कर रहा है, तो ये हो जाएगा टू और ए। हम इसी सूत्र को आगे बढ़ा रहे हैं। इस सूत्र को जब आगे बढ़ाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, टू टेन, क्या हो जाएगा, टू टेन ए की जगह क्या है हमारा, टू एक्स है, हमने ए की जगह टू एक्स लिख दिया और पूरे का बटा क्या, one minus tan square A, A की जगह क्या है हमारे पास, टू एक्स है, हमने फिर से वहां क्या लिख दिया, टू एक्स लिख दिया। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं तो ये टेन टू एक्स हो गया। अब इस टेन टू एक्स को फिर से तोड़ेंगे इसी सूत्र के, तो जब इस सूत्र से फिर से इसे तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टू टेन टू एक्स जो है वो क्या हो जाएगा, two tan x upon one minus tan square x. समझ रहे हैं, ये हो गया कौन सा अंश का टेन टू एक्स है। अभी हर का तोड़ना बाकी है, हर को तोड़िए तो ये हो जाएगा वन माइनस क्या टेन टू एक्स का टू टेन एक्स Upon one minus tan square x का क्या हो जाएगा ये होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ स्क्वायर भी है, हमने क्या लगा दिया, स्क्वायर भी लगा दिया। सॉल्व करते हैं इसे, ये कितना हो जाएगा, दो दूना चार टेन एक्स अपान यहाँ हो जाएगा one minus tan square x पूरे का बटा क्या हो जाएगा, पूरे का बटा। ये स्क्वायर तोड़ेगा, तोड़ेंगे हम लोग, तो जब ये स्क्वायर तोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन माइनस दो टेन एक्स का whole square upon one minus tan square x का क्या, होल स्क्वायर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा four tan x, four tan x upon one minus tan square x और पूरे का अपान, पूरे का अपान क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर तोड़ें और इसका क्या करें, एलसीएम भी ले लें। अगर इसका एलसीएम ले लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, one minus tan x, one minus tan square x का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा टू टेन एक्स का क्या, होल स्क्वायर और पूरे का बटा क्या हो जाएगा, one minus tan square x, one minus tan square x का क्या, होल स्क्वायर। ठीक है, ध्यान से देखिए क्या करेंगे, one minus tan square x, देखिए ये वाला जो भिन्न का दिख रहा है चिन्ह, ये भिन्न का चिन्ह क्या हो जाएगा, गुणे में बदल जाएगा, तो जो अंश है वो हर हो जाएगा, जो हर है वो क्या हो जाएगा, अंश। तो यहाँ क्या बचेगा हमारे पास, फोर टेन एक्स, ये हर है अंश में जाएगा, one minus tan square x का होल स्क्वायर पूरे का बटा, यहाँ पहले से one minus tan square x है और यहाँ से इसका स्क्वायर तोड़ दीजिए, इसका स्क्वायर तोड़ेंगे तो पहले पद का स्क्वायर प्लस दूसरे पद का स्क्वायर, फिर क्या हो जाएगा माइनस दो गुणे पहला पद इंटू दूसरा पद, फिर क्या बचेगा माइनस दो दूना चार टेन स्क्वायर एक्स। देखिए यहाँ का एक one minus tan x square एक one minus tan square x से क्या हो जाएगा, कट जाएगा। क्या बचेगा, बचेगा हमारे पास फोर टेन एक्स ब्रैकेट में one minus tan square x. देखिए ये देखिए यहां से ब्रैकेट हटाएंगे तो ये माइनस और ये भी क्या माइनस, ठीक है, ये दोनों क्या है आपस में माइनस माइनस ही हैं, तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, तो ये हो जाएगा वन, ठीक है, फिर क्या है ये दोनों माइनस माइनस है, जुड़ेंगे लेकिन चिन्ह तो माइनस का ही लगेगा, माइनस छः टेन स्क्वायर एक्स फिर plus tan power four x, ये क्या रहा आपका आर एच एस। इस प्रकार यहाँ एल एच एस जो है वो क्या है, आर एच एस के क्या है, बराबर है। तो आपकी सवाल क्या हुई, इस प्रकार से हमने सवाल नंबर तेईस को भी सिद्ध किया।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या 24। देखिए प्रश्न संख्या 24 हमारे पास है cos four x, cos four x बराबर one minus eight sine square x into cos square x. ठीक है, देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसमें से भी एल एच एस को लेके सॉल्व करेंगे। देखिए हमारे पास जो हमारा एल एच एस है वो क्या है, कॉस फोर एक्स। ठीक है, ध्यान सुनिए, अभी अभी जो हम लोगों ने टेन टू फोर एक्स के लिए सवाल लगाई थी तो आप फोर को तोड़ा था, इसी प्रकार से हम कॉस फोर एक्स को भी इसी प्रकार से क्या कर देते हैं, तोड़ देते हैं। हमने यहाँ टू इंटू टू एक्स लिख दिया। ध्यान से देखिए कॉस टू एक्स के लिए फॉर्मूला होता है cos square, cos square x minus sine square x. ठीक है, ये फॉर्मूला होता है, लेकिन हमें यहाँ वन चाहिए तो यहाँ ऐसे भी फॉर्मूला होता है one minus two sine square x, ऐसा भी फॉर्मूला होता है, तो हम ये फॉर्मूला यूज कर लेते हैं। देखिए जब ये लगाएंगे हम लोग यहाँ तो ये हो जाएगा one minus two sine square two x, sine square two x. क्यों? क्योंकि हमारे पास जो साइन है ना, कौन जो साइन है वो क्या है, टू एक्स के फॉर्मेट में है, इसलिए ये क्या हो गया साइन स्क्वायर टू एक्स। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, sine two, sine two x के लिए जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला होता है टू साइन एक्स इंटू क्या, कॉस एक्स। ठीक है, तो ये देखिए ये हो जाएगा क्या, वन माइनस टू क्या हो जाएगा साइन टू एक्स का क्या, होल स्क्वायर। पहले तो स्क्वायर हटा लेते हैं, अब साइन टू एक्स का फॉर्मूला इसके अंदर लगा देते हैं। जब साइन टू एक्स का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये हो जाएगा one minus two sine x into क्या हो जाएगा कॉस एक्स। ठीक है, अब स्क्वायर यहाँ था तो स्क्वायर भी लगा दीजिए, स्क्वायर टूटेगा तो सब पे आएगा, तो यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा one minus two into four sine square x into क्या, कॉस स्क्वायर एक्स। इसका इसमें गुणा कर दीजिए तो ये हो जाएगा वन माइनस चार दूनी आठ साइन स्क्वायर एक्स इंटू क्या, कॉस स्क्वायर एक्स। ठीक है, जो कि क्या है हमारे पास आर एच एस है, ये हमारा क्या हो गया आर एच एस। ठीक है, इस प्रकार एल एच एस जो है वो किसके बराबर हो गया, आर एच एस के। अगला स, अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न संख्या 25, जो कि इस प्रश्नावली का अंतिम प्रश्न है, जो है कॉस छः एक्स, कॉस छः एक्स बराबर बत्तीस कॉस पावर छः एक्स माइनस अड़तालीस cos power four x plus अट्ठारह cos square x minus one. ध्यान से देखिए क्या करना है हमें, यहां हमें लाना है बत्तीस कॉस पावर छः एक्स माइनस अड़तालीस cos power four x plus अट्ठारह cos square x minus one. देखिए हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, जो यहाँ कॉस सिक्स एक्स है इस कॉस सिक्स एक्स को तोड़ते हैं, पहले एल एच एस लिखते हैं। क्या लिखते हैं, एल एच एस। जो हमारा एल एच एस है वो क्या है, एल एच एस है हमारा कॉस छः एक्स।
आपको ज्ञात हो तो हम लोगों ने साइन तीन ए कॉस तीन ए जैसा सूत्र भी पढ़ा है। अगर कॉस तीन ए जैसे सूत्र की बात करें तो कॉस तीन एक्स बराबर होता है four cos cube A minus three cos A. ये किसके लिए फॉर्मूला है? तीन तीन के लिए। किसके लिए? तीन तीन के लिए। Four cos cube A minus three cos A. देखिए ये फॉर्मूला यहाँ अप्लाई करने का प्रयास करते हैं। कैसे? यहाँ हमारे पास छह एक्स लिखा है, तो इसे हम लोग कैसे लिख सकते हैं? कॉस तीन ब्रैकेट में टू एक्स, ये कितना हो जाएगा? तीन दूना छह एक्स। अब ये यहाँ एक्स है, उसका काम कौन कर रहा है? टू एक्स कर रहा है। यह कितना हो जाएगा? कॉस तीन इंटू क्या? टू एक्स। चलिए तोड़ते हैं सूत्र में, तो ये हो जाएगा क्या? Four cos cube two x, आगे क्या हो जाएगा? Minus three cos two x. ठीक है, देखिए यहाँ कॉस टू एक्स क्यूब है और यहाँ कॉस टू एक्स है। क्या करेंगे हम इसे फिर से तोड़ने का प्रयास करते हैं। यदि हम लोग इसे कॉस टू एक्स का होल पावर तीन लिखें, माइनस तीन कॉस टू एक्स है, क्या है? Two x. चलिए तोड़ते हैं। अगर इसे तोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा? चार ब्रैकेट में कॉस टू एक्स है ना, कॉस टू एक्स के लिए जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? कॉस टू एक्स के लिए फॉर्मूला होता है cos square x minus sine square x. सब हमें कॉस में ही चाहिए, अगर सब हमें कॉस में चाहिए तो हम ये भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, two cos square x minus क्या वन। ठीक है, ये लगाते हैं। देखिए यहाँ हो जाएगा क्या? Two cos square x minus one का होल क्यूब क्या हो जाएगा? माइनस, यहाँ क्या हो जाएगा? तीन ब्रैकेट में two cos square x minus one. ठीक है, अब देखिए यहाँ जो सूत्र बन गया वो क्या बन गया? ए माइनस बी का whole cube, A minus B का whole cube, A cube minus B cube minus तीन ए बी ब्रैकेट में ए माइनस बी। ठीक है, ये सूत्र लगेगा अब। मतलब ये पूरा क्या है? सूत्रों का एक प्रकार से पूरा तोड़ है। चलिए आगे भी तोड़ते हैं। आगे तोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा? फोर ब्रैकेट में क्या हो जाएगा? पहले वाले का क्यूब, किसका? पहले का, पहले का क्यूब कितना हो जाएगा? दो दूना चार दूना आठ। ठीक है, आठ कितना हो जाएगा? दो तिहाई छह कॉस छह एक्स। फिर क्या आएगा? माइनस, दूसरे वाले का क्यूब कितना हो जाएगा? एक। फिर क्या आएगा? माइनस तीन गुणे पहला पद इंटू कौन सा? दूसरा पद। ठीक है, एक ब्रैकेट में सेम टू सेम चीज आएगी, two cos square x minus one, और ये क्या हो जाएगा? माइनस, यहाँ कितना आएगा? माइनस तीन ब्रैकेट में two cos square x minus one. देखिए अब हम लोग क्या करते हैं, ये हमारे पास हो गया पहला पद दूसरा पद, दो गुणे पहला पद इंटू दूसरा पद। ठीक है, यहाँ क्या लगाते हैं? बड़ा वाला ब्रैकेट। ठीक है, देखिए क्या करते हैं हम लोग, गुणा कर देते हैं अंदर चार का। तो ये चार का अंदर गुणा करेंगे तो चार आठ कितना उतना हो जाएगा, बत्तीस कॉस पावर छः एक्स माइनस चार एक अन्नम चार, यहाँ हो जाएगा माइनस चार, तीन दूना कितना छः, छः चौका चौबीस कॉस स्क्वायर एक्स ब्रैकेट में two cos square x minus one, क्या हो जाएगा माइनस, क्या हो जाएगा बाकी माइनस तीन दूना छः cos square x minus minus plus कितना तीन। चलिए एक बार और गुणा करते हैं, ये हो जाएगा बत्तीस कॉस पावर छः एक्स माइनस चार, चलिए माइनस चार को क्या करेंगे किनारे लिख लेंगे, ये हो जाएगा कितना माइनस चौबीस दूना कितना अड़तालीस cos power four x minus minus plus चौबीस कॉस स्क्वायर एक्स, यहाँ क्या है माइनस छः cos square x minus four plus three. Solve कर लीजिए अंतिम लाइन, ये कितना हो जाएगा बत्तीस कॉस पावर छः एक्स माइनस अड़तालीस cos power four x minus चौबीस में से छः घटा देंगे तो कितना बच जाएगा अट्ठारह, वो भी किसमें प्लस में, प्लस अट्ठारह कॉस स्क्वायर एक्स माइनस चार है प्लस तीन है, तो हमें क्या लाना था माइनस एक, क्योंकि चार बड़ा है, तो ये आ गया क्या आपका आर एच एस, ये रहा क्या आपका आर एच एस, ठीक है। मतलब एल एच एस जो है वो किसके बराबर हो गया आर एच एस के, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग एनसीईआरटी की प्रश्नावली तीन दशमलव तीन की सभी सवालें पूरी कर चुके हैं। यदि आपके पास कोई प्रश्न बचता है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं, हम उस पर चर्चा जरूर करेंगे। I hope video आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।